Welcome friends, the portrait of a lady chapter में आपका स्वागत है। इस चैप्टर में हम आप लोगों को जितने भी इसके मोस्ट पॉइंट्स हैं, पूरा चैप्टर और इसके साथ में इसकी हिंदी ट्रांसलेशन बहुत इजी लैंग्वेज में इंग्लिश आपको समझाने जा रहे हैं। आप एंड तक इसे पूरा देखें, हर क्वेश्चन का आप आंसर बना देंगे। स्टार्ट करते हैं। In the beginning of the chapter the author tells us that he had a grandmother. जो हमारा पार्ट शुरू होता है, इसकी शुरुआत में लेखक हमें बताता है कि उसके एक दादी माँ थी। She was very old lady, वो बहुत बूढ़ी महिला थी। She had a wrinkled face, उसके चेहरे पर खूब सारी झुर्रियाँ थी। People said that she was once young and pretty, लोग कहते थे कि वो कभी युवा और सुंदर थी। She had a husband, उसके एक पति भी था। She used to play the games like a child, वो कभी बच्चों की तरह खेल भी खेला करती थी। This fact was hard to believe and it was treated like the fables of prophets. यह फैक्ट भरोसे करने लायक नहीं था और it was treated like the fables of prophets, ये किसी पैगंबर की कहानियों के समान लगता था। The author's grandfather wore a big turban, जो लेखक था उसके दादाजी एक बहुत बड़ा साफा पहनते थे। And loose fitting dress in his portrait, और जो उनकी पोर्ट्रेट यानी जो तस्वीर लगी हुई थी उसमें उन्होंने ढीले ढाले वस्त्र भी पहन रखे थे, यानी बड़ा साफा और ढीले वस्त्र। He looked at least a hundred years old, वो कम से कम सौ साल की उम्र के नजर आ रहे थे उस पोर्ट्रेट में, उस तस्वीर में। His long white beard covered the best part of his chest, उनकी लंबी सफेद दाढ़ी उनके सीने तक आ रही थी। He looked as if he could only have lots of grandchildren, वो ऐसे लगते थे जैसे कि वो केवल बहुत सारे नाते पोते पोती ही रख सकते हैं, ऐसी उनकी उम्र नजर आ रही थी उस तस्वीर में। The grandmother was not tall, जो दादी माँ थी वो इतनी लंबी नहीं थी। But she was fat, लेकिन वो मोटी थी। Her waist was slightly bent down, उसकी कमर झुकी हुई थी। Her face and body looked unchanged for the last twenty years, उनका चेहरा और उनका शरीर पिछले बीस साल से बिल्कुल अपरिवर्तनीय नजर आता था। She wore spotless white sari, वो धब्बे रहित सफेद रंग की साड़ी पहनती थी। Her silver locks were scattered untidily over her pale face, उनके जो चांदी के समान जो बाल थे, जो लटें थी, वो इधर उधर बिखरी रहती थी उनके पीले चेहरे पर। Her lips moved constantly in inaudible prayer. उनके होंठ सुनाई न देने वाली प्रार्थना में लगातार हिलते रहते थे। Her hand had a rosary. उनके हाथ में एक माला रहती थी। She kept moving its beads. वो इसके मोतियों को फेरा करती थी। She was very pretty according to the author. लेखक के अनुसार वो बहुत सुंदर थी। She was really peaceful like landscape in the mountains during winter season. सर्दी के मौसम में जैसे भूदृश्य नजर आता है वैसी वो शांति प्रिय नजर आती थी, बिल्कुल शांत नजर आती थी। She was very peaceful and never got angry. वो बहुत शांत थी और कभी नाराज नहीं होती थी। She used to awake the grandson up in the morning. वो उसके पोते को सुबह जल्दी जगा देती थी। She got him ready for school. वे उसे स्कूल के लिए तैयार करती। She bathed him singing prayer in her sweet voice. वो उसे नहलाती तब उसकी मीठी आवाज में प्रार्थना गाती थी। She hoped that he would learn it by heart. वो सोचती थी वो इसे कंठस्थ याद कर लेगा। But he didn't try. लेकिन उसने कभी ऐसा नहीं किया। She dressed him and plastered his slate with yellow chalk. उसने उसको कपड़े पहनाती थी, वो ड्रेस पहनाती थी और उसकी स्लेट को पीली चौक से प्लास्टर कर देती थी, पुताई कर देती थी। The author had a thick stale chapati with a little butter for his breakfast. जो लेखक था उसे एक मोटी बासी चपाती मिलती थी और उसके ऊपर थोड़ा मक्खन लगा रहता था उसके नाश्ते के लिए। Some sugar was spread on it. और उस पर कुछ शक्कर भी वो बिखेर दिया करती थी। She also took many stale chapatis for village dogs. वह गांव के कुत्तों के लिए कई सारी बासी चपातियां लाती थी। The author's grandmother went to school with him. दादी माँ उस लेखक के साथ स्कूल जाती थी। Because his school was attached to the temple. क्योंकि उसका स्कूल मंदिर के बिल्कुल पास था। She sat inside reading the scriptures. वह मंदिर में अंदर बैठकर धार्मिक ग्रंथ पढ़ा करती थी। ऑन रिटर्न टू होम, घर लौटते समय, she found dogs at the door of the temple. उन्हें मंदिर के दरवाजे पर ही वो कुत्ते मिल जाते थे।
They followed the author and the grandmother to the home. वे लेखक और उसकी दादी माँ के साथ घर तक आते थे। On the way the grandmother threw chapatis. The dogs fought with each other to get chapatis. रास्ते में दादी माँ वो रोटियाँ उन कुत्तों को फेंकती थी और वे उन्हें लेने के लिए एक दूसरे से लड़ते रहते थे। The author and his grandmother were good friends. लेखक और उसकी दादी माँ बहुत अच्छे मित्र थे। The author lived with with her when his parents went to live in the city. जब उसके माता पिता शहर में रहने के लिए चले गए थे, तब से लेखक और उसकी दादी वहाँ गाँव में ही रहते थे। When the author's parents were well settled in the city, जब लेखक के माता पिता शहर में अच्छी तरह से सेटल हो गए, they sent for the author and the grandmother. उन्होंने दादी माँ और लेखक को भी वहीं बुला लिया। Now his grandmother could not go to school with him. अब उसकी दादी माँ उसके साथ स्कूल नहीं जा सकती थी। And help him in his studies, और उसकी पढ़ाई में भी मदद नहीं कर सकती थी। It was a turning point in their friendship. ये उनकी दोस्ती में एक टर्निंग पॉइंट था। Although they shared the same room, हालाँकि उन दोनों को एक ही कमरा दिया गया था, बट their intimacy lessened, लेकिन उनकी घनिष्ठता कम हो गई थी। She asked the author about his studies. वह ऑथर से, लेखक से उसकी अध्ययन के बारे में पूछती थी, उसे क्या पढ़ाया गया ये पूछती थी। But when he told her English words, लेकिन जब वो उसे अंग्रेजी के शब्द बताता, वेस्टर्न साइंस, पश्चिमी विज्ञान, and the law of gravity, गुरुत्वाकर्षण के नियम, एंड आर्किमिडीज प्रिंसिपल, आर्किमिडीज का प्रिंसिपल सिद्धांत, all these made her unhappy, इन सबसे वो दुखी हो जाती। She couldn't help him in his studies, वो उसकी पढ़ाई में मदद नहीं कर पा रही थी। She didn't believe in what was taught in English school, वो उस चीज़ पर बिल्कुल भरोसा नहीं करती थी जो चीज़ें इंग्लिश स्कूल में पढ़ाई जा रही थी। It made her sad, इससे वो दुखी हो जाती थी। डेट की there was no teaching about God and religious books, कि वहाँ पर ईश्वर और धार्मिक पुस्तकों के बारे में कोई पढ़ाई नहीं होती थी। When the author told her about music, जब ऑथर ने, लेखक ने उसे संगीत के बारे में बताया, she became distressed, तो वो बहुत ज़्यादा घबरा गई। According to her music was not meant for gentle folk, उसके अनुसार संगीत सामान्य व्यक्तियों के लिए नहीं बना है। It had lewd association, इसका संबंध कामुक व्यक्तियों से है। In her opinion it was the subject of harlots and beggars, उसके अनुसार यह वेश्याओं और भिखारियों का विषय था।
The author went to university. अब लेखक यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय चला गया। He now got a separate room in the house. उसे अब मकान में एक अलग कमरा दे दिया गया। The meetings between the author and his grandmother lessened. अब दादी माँ और लेखक के बीच में अब मीटिंग्स मुलाकातें बहुत कम हो गई। Thus the common link of friendship between the author and the grandmother was snapped. इस प्रकार अब दादी माँ और जो लेखक था उनकी दोस्ती के बीच में जो सामान्य लिंक था, जो जुड़ाव था, वो अब टूट गया। She did not leave her spinning wheel to talk to anyone. वो अब उसका जो चरखा था उसे नहीं छोड़ती थी किसी से बात करने के लिए। She sat by her spinning wheel, वो उसके चरखे के पास बैठी रहती, रिसाइटिंग प्रेयर्स, प्रार्थना गाती रहती। फ्रॉम सनराइज टू सनसेट, सूर्योदय से सूर्यास्त तक। In the afternoon she fed the sparrows, दोपहर में वो चिड़ियाओं को भोजन कराती थी। Hundreds of little birds collected around her, उसके आसपास हजारों चिड़ियाएं आ जाती। She broke little pieces of the bread and put them to the sparrows, वो रोटी के छोटे छोटे टुकड़े तोड़ती और उन्हें चिड़ियाओं को दे देती। Some sat on her legs, कुछ चिड़ियाएं उसकी टांगों पर, सम ऑन हर शोल्डर्स, कुछ उसके कंधों पर, some of them even sat on her head, उनमें से कुछ तो उसके सिर पर भी बैठ जाया करती थी। But she never shooed them, लेकिन वो उन्हें कभी नहीं भगाती थी। She just smiled, वो तो केवल मुस्कुराती थी। These moments were the happiest moments of the day for her, ये पल उसके लिए सबसे खुशनुमा पल थे पूरे दिन की। When the author went abroad, she came to see him off at the railway station. जब लेखक विदेश गया तो उसे रेलवे स्टेशन तक छोड़ने आई। But she was not sentimental, लेकिन वो बिल्कुल भावुक नहीं हुई। Her lips were busy in prayer, उसके होठ प्रार्थना में व्यस्त थे। The author was going to abroad for five years, लेखक विदेश में पाँच साल के लिए जा रहा था। His grandmother kissed his forehead at the railway station, उसकी दादी माँ ने उसका माथा चूमा। It was his last physical contact with his grandmother, ये उसका अंतिम शारीरिक संपर्क था उसकी दादी के साथ। When the author returned, जब लेखक लौट कर आया, she went to the railway station to meet him, वो उसे मिलने रेलवे स्टेशन तक गई। On the eve of his return from abroad, उसके विदेश से लौटने के अवसर पर, she had no time for words and she clasped him in her arms, उसके पास बोलने के लिए समय नहीं था, And she clasped him in her arms. उसने उसे अपनी बाहों में लपेट लिया। The author could hear her reciting prayers. लेखक को उसके जो प्रार्थना थी उसके बुदबुदाने की आवाज़ सुनाई दी। In the evening she didn't sing prayer. शाम को उसने प्रार्थना नहीं गाई। She collected the women of the neighbourhood and got an old drum. उसने जो पड़ोस की महिलाएं थी उन्हें इकट्ठा किया और एक पुराना ड्रम लिया। She thumped it and sang the songs of the home coming of the warriors. उसने घर लौटे हुए योद्धाओं के गीत गाए और उस ड्रम को बजाया। Next morning she fell ill. अगली सुबह वो बीमार हो गई। The doctor said that she would get fine. Doctor ने कहा वो ठीक हो जाएगी। बट शी लेकिन told them her end had come near. लेकिन उसने कहा कि उसका अंत अब पास आ गया है। She continued to move the beads of the rosary and to take the name of God. उसने अपनी माला के मोतियों को फेरना जारी रखा और भगवान का नाम भी लेती रही। Suddenly her lips stopped moving and her rosary fell from her fingers. अचानक उसके होंठ हिलना बंद हो गए और माला उसकी उंगलियों से छूटकर नीचे गिर गई। She was no more. अब वो नहीं रही। Thousands of sparrows sat scattered on the floor all over the veranda and in her room up to where she lay dead. और हजारों चिड़ियाएं वहां आई, बिखरी हुई फर्श पर बैठ गई। रामदेव से लेकर जिस कमरे में उसको सुला रखा था, उसके मृत शरीर को रख रखा था, वहां तक आ गई। There was silence everywhere. वहां अब शांति थी। Author's mother took some breads and she crumbed and threw it to them. Author की माँ ने, लेखक की माँ ने कुछ रोटी के टुकड़ों को तोड़कर और उन्हें चिड़ियाओं की तरफ फेंक दिया। But the sparrows took no notice of them. लेकिन चिड़ियाओं ने उन पर कोई ध्यान नहीं दिया। They were very sad. वे बहुत दुखी थी। When the dead body of the grandmother was carried off, जब दादी माँ के मृत शरीर को ले गए, they flew away quietly. वे भी चुपचाप उड़कर चली गई। Thus the sparrows mourned the death of the grandmother. इस प्रकार चिड़ियाओं ने भी दादी माँ की मृत्यु पर शोक प्रकट किया। फ्रेंड्स, इस चैप्टर के जितने भी क्वेश्चन आंसर्स हैं, short answer type, long answer type और एडिशनल, वो हम इसके पार्ट टू में देखेंगे। आप चैनल के साथ बने रहें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.